हाय एवरीवन, आइए आज के इस वीडियो में हम क्लास सिक्स का साइंस NCERT बुक का Solution Chapter नंबर 11
प्रकाश-छायाएं एवं परावर्तन।
इस चैप्टर से रिलेटेड सारे Solution आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले वाले चैप्टर्स का भी लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, ठीक है। तो अगर आप पहले वाले चैप्टर्स का भी Solution चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जरूर क्लिक करें, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग फर्स्ट की ओर आते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा, नीचे दिए गए बॉक्सों के बॉक्सों के अक्षरों में पुनर्व्यवस्थित, यानी कि फिर से आपको व्यवस्थित करना है, ओके। पुनर्व्यवस्थित करके एक ऐसा वाक्य बनाइए, एक ऐसा सेंटेंस बनाइए जिससे हमें अपारदर्शी वस्तुओं के बारे में जानकारी मिलने में सहायता हो सके, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्वेश्चंस दिया हुआ है, ओके। यहाँ पे एक फिगर के रूप में आपको यहाँ पे क्वेश्चंस दिया हुआ है और यहाँ पे देखिए कुछ बॉक्स बना हुआ है, यहाँ पे कुछ शब्द, कुछ वर्ड यहाँ पे लिखे हुए हैं, ठीक है। तो इस वर्ड को आपको क्या करना है, पुनर्व्यवस्थित करना है, यानी कि फिर से इसे सजाना है। इस तरह सजाओ, इस तरह इसे व्यवस्थित करो, इस तरह एडजस्ट करो जिससे कि एक ऐसा सेंटेंस मिले जिससे कि हमें पता चले कि अपारदर्शी वस्तुओं के बारे में हमें जानकारी मिले, ठीक है। तो यहाँ पे इन सभी वर्ड को हम यहाँ पे व-, पुनर्व्यवस्थित करके हम यहाँ पे कह सकते हैं कि अपारदर्शी वस्तुएं छाया बनाती है, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए अपारदर्शी कैसे हुआ जी, अपारदर्शी देखिए ओ यहाँ हो गया ओ, फिर पो कर पा रो अपार, फिर दर्शी, देखिए दो और सो, सो पर रो हो गया, ओके। तो यहाँ से देखिए इन, इन सारे वर्ड से क्या बन गया, अपारदर्शी, ओके। अच्छा अब वस्तुएं, अच्छा वस्तुएं तो यहाँ पे एक बॉक्स में यहाँ पे लिखा हुआ है तो यहाँ पे वस्तुएं हो गया, ठीक है। इसी तरह नेक्स्ट हो गया आपका छाया, तो छाया छो कर छा और यो का या, छाया यहाँ से बन गया, ये, ये वर्ड मिलकर के छाया बन चुका है, ठीक है। और बनाती है, ये देखिए बनाती और है यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरह इन सारे वर्ड को, इस सारे शब्दों को हम पुनर्व्यवस्थित करके हम कह सकते हैं कि ये सेंटेंस जो है वो है अपारदर्शी वस्तुएं छाया बनाती है। तो ये इसका करेक्ट सेंटेंस हो गया, ठीक है। तो इस तरह ये इसका आंसर हो गया, ओके। चलिए क्वेश्चन नंबर टू की ओर आते हैं। क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है नीचे दी गई वस्तुओं अथवा पदार्थों को अपारदर्शी, पारदर्शी, पारभासी, दीप्त अथवा अदीप्त में वर्गीकृत कीजिए, ओके। यहाँ पे इतने सारे नेम आपको दिख रहा है, ठीक है, जो कि वस्तुएं हैं, पदार्थ हैं, इनको क्या करना है आपको अपारदर्शी में बांटना है, पारदर्शी में बांटना है, फिर पारभासी, फिर दीप्त, उदीप्त, इन सारे में वर्गीकृत करना है, यानी कि छांटना है, ठीक है। अपारदर्शी किसे कहते हैं, जिससे प्रकाश आर पार ना हो, ओके, उसे अपारदर्शी कहते हैं, ठीक है। इसी तरह पारदर्शी किसे कहते हैं, जिससे प्रकाश आर पार हो जाए उसे हम लोग पारदर्शी कहेंगे। पारभासी किसे कहेंगे, जिससे प्रकाश तो आर पार हो लेकिन बहुत कम मात्रा में आर पार हो, जिससे कि हमारी आंखें, देखिए पारदर्शी में क्या होता है, हम अपनी आंखों को उस वस्तु के जरिए हम आर पार देख सकते हैं, ठीक है, उसे पारदर्शी कहते हैं। और अपारदर्शी क्या होता है, अगर हम वस्तु को अपनी आंखों के सामने रख ले तो अगला जो नीचे जो वस्तु रखा हुआ है, सामने जो वस्तु रखा हुआ है वो नहीं दिखाई देगा, अपारदर्शी हो गया। लेकिन पारभासी में तो दिखाई देगा लेकिन धुंधला दिखाई देगा। जैसे कागज़ लगा हुआ, क्या बोलते हैं, कागज़ में आप तेल लगा लो, ठीक है, तो उसके बाद आप देखो तो धुंधला दिखाई देगा, ठीक है, ओके, तो ये अपारदर्शी हो गया। दीप्त, दीप्त मतलब होता है जो प्रकाश को उत्पन्न करे, दीप्त पदार्थ हो गया। उद्दीप्त मतलब हो गया जो पदार्थ को उत्पन्न, सॉरी, जो प्रकाश को उत्पन्न ना करे, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे इन सारे शब्द को हम क्या करेंगे, अपारदर्शी, पारदर्शी, पारभासी, दीप्त और उद्दीप्त में हम यहाँ पे वर्गीकृत करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इतने सारे नेम आपको दिख रहा है, इन सारे नेम्स को आपको अलग-अलग यहाँ पे वर्गीकृत करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं अपारदर्शी की, ओके। तो इन सारे नेम में कौन-कौन सा अपारदर्शी है, तो यहाँ पे मैंने लिखा चट्टान का टुकड़ा, ये अपारदर्शी होता है, ओके। एल्यूमिनियम, ये भी अपारदर्शी हो गया, एल्यूमिनियम सीट, ठीक है। दर्पण यानी कि मिरर, ये भी अपारदर्शी होता है। लकड़ी का तख्ता अपारदर्शी, सीडी अपारदर्शी, ओके। सीडी पहले यूज होता था, आप लोग आप तो नहीं देखते होंगे, पहले सीडी का यूज होता था, ठीक है। लाल तप्त लोहे का टुकड़ा, ये भी अपारदर्शी ही है, ठीक है। छाता अपारदर्शी, प्रकाशमान ओ प्रकाशमान प्रतिदीप्त नालिका, ये भी अपारदर्शी। दीवार, ये भी अपारदर्शी। कार्बन की सीट अपारदर्शी होता है। गैस बर्नर की ज्वाला, ये भी अपारदर्शी, क्योंकि ये किसका बना होता है, मेटल का बना होता है, ठीक है, ओके। चलिए नेक्स्ट है गत्ते की सीट अपारदर्शी, प्रकाशमान टॉर्च अपारदर्शी, मिट्टी के तेल का स्टोव ये भी अपारदर्शी, सूर्य अपारदर्शी, ओके, जुगनू अपारदर्शी, चंद्रमा अपारदर्शी, ओके। यानी कि चंद्रमा आप, आप एक चंद्रमा अगर रियल में अगर आपके सामने चंद्रमा खड़ी हो जाए तो चंद्रमा के सामने अगर आपकी आंखें आंख के सामने खड़ा हो जाए तो चंद्रमा के बाद वाले वस्तु को आप नहीं देख पाओगे, ठीक है। इसी तरह सूरज अगर आपके सामने खड़ी कर दिया जाए, ऐसा तो होगा नहीं, क्योंकि सूरज की जितना गर्म है तो आप तो आने से पहले ही खत्म हो जाओगे, ठीक है। पारदर्शी किसे कहते हैं, जैसे हवा हो गया, पानी हो गया, इन सारे से हम जो है आर पार देख सकते हैं अपनी आंखों से, ठीक है, यानी ये पारदर्शी है, ओके, यानी कि इससे प्रकाश आर पार हो जाएगा, ठीक है। पारभासी किसे कहेंगे, पॉलीथीन की सीट पार, पारभासी हो गया, पॉलीथीन की सीट से आप देख पाओगे लेकिन धुंधला दिखाई देगा, इसीलिए पारभासी है, ठीक है। धुआं, धुआं अगर जो रहता है तो आप देखते हो लेकिन अगला इंसान, अगला जो वस्तु आगे रखा हुआ है वो धुंधला दिखाई देगा, ठीक है। समतल कांच की सीट, ये भी जो है समतल कांच की प्लेन जो मिरर होता है उससे भी आपको धुंधला दिखाई देता है। कुह-, कोहरा जिसे हम लोग कुहासा कहते हैं, ठंड, ठंड के मौसम में होता है, उससे भी आगे, आगे, आगे आने वाला जो वस्तु है वो हमें धुंधला दिखाई देता है, जिससे एक्सीडेंट भी काफ़ी होता है, ओके, इस मौसम में। सेलफोन की सीट, ओके, सेलफोन की सीट से भी धुंधला दिखाई देता है। तार की जाली, इससे भी धुंधला दिखाई देता है, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट है दीप्त। दीप्त हो गया आपका जिससे प्रकाश उत्पन्न हो, ठीक है। जैसे लाल तप्त लोहे का टुकड़ा, तो लाल तप्त मतलब कि लोहा है जला हुआ, बिल्कुल ही लाल एकदम हो गया, ठीक है, जल करके बिल्कुल ही तप्त हो गया है ना, लाल तप्त मतलब इससे प्रकाश आपको उत्पन्न दिखाई देगा, अंधेरा में रखोगे तो लाल लाल प्रकाश आपको दिखाई देगा, ठीक है। प्रकाशमान प्रतिदीप्त नलिका, यानी कि नलिका में प्रकाश जो है उत्पन्न हो, हो रहा है, ओके। गैस की बर्नर की ज्वाला, ज्वाला है यानी कि आग है तो इससे भी प्रकाश उत्पन्न होगा। प्रकाशमान टॉर्च यानी प्रकाशमान टॉर्च, जला हुआ टॉर्च से भी प्रकाश उत्पन्न होगा। सूर्य से भी प्रकाश उत्पन्न होता है, जुगनू से भी होता है। जुगनू एक तरह का बोल सकते हैं कीड़ा मकोड़ा होता है, ठीक है, जो कि अक्सर आप बरसात के मौसम में देखते होंगे, ओके, जो कि ऑटोमेटिक जो है सिस्टम, नेचुरल सिस्टम होता है, उसके शरीर में लगा हुआ जो बल्ब होता है वो जो होता है बुझता है और जलता है, ठीक है। चंद्रमा, इसमें भी रोशनी होती है, ठीक है, ये भी दीप्त वस्तु हो गया। और दीप्त वस्तु क्या हो गया जी, वायु, इसमें कोई प्रकाश नहीं होता है, जल कोई प्रकाश नहीं होता है, चट्टान का टुकड़ा कोई प्रकाश नहीं होता है, एल्युमिनियम सीट कोई प्रकाश नहीं होता है। इस तरह जितने भी आपको यहाँ पे वर्ड आपको दिख रहे हैं, इन सारे में कोई भी प्रकाश नहीं होता है, इसलिए यहाँ पे उद्दीप्त में ये सारे के सारे वर्ड यहाँ पे आ गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जितने भी मैंने यहाँ पे जितने भी यहाँ पे अलग किए हैं, सारे के सारे इसी से मैंने अलग किए हैं, सारे के सारे जो है इसी शब्द से यहाँ पे हम लोग अलग किए हैं, ठीक है। देखिए यहाँ जो आपको शब्द दिख रहा है इसी से हम लोग अलग किए हैं, ठीक है, ओके, इससे बाहर कुछ भी मैंने नहीं लिखा है, ठीक है। चलिए अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कह रहा है, क्या आप ऐसी आकृति बनाने के बारे में सोच सकते हैं जो एक ढंग से रखे जाने पर वृत्ताकार छाया बनाए और दूसरे ढंग से रखे जाने पर आयताकार छाया बनाए, ठीक है। तो हाँ, एक, एक ऐसा आकृति है वो है बेलन, ठीक है। यहाँ पे आप बेलन लिख सकते हो, डायरेक्ट आंसर ये भी लिख सकते हो, हाँ बेलन, लेकिन यहाँ पे आपको यहाँ पे फिगर भी आपको बना के दे देना है तो अच्छी बात है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने लिखा एक बेलनाकार आकृति जिससे ऊपर यानी कि टॉप, ऊपर को टॉप बोलते हैं, यानी ऊपर से देखने पर वृत्ताकार छाया बनता है, जबकि बलक से यानी कि लेटरल साइड से देखने पर यह हमें छाया, आयता, आयताकार छाया बना, बनाएगा, ठीक है। जैसे हम लोग आकृति में यहाँ पे हम देख सकते हैं, देखिए आकृति में ये आपका क्या है जी, एक बेलन है, ठीक है। बेलन कैसा होता है जी, देखिए बेलन तो इसी टाइप का होता है, राइट। देखिए इस बेलन को यहाँ पे क्या किए हम लोग, यहाँ पे रखे हुए हैं, ठीक है। यहाँ पे इस बेलन को क्या किए, यहाँ पे हम यहाँ पे इसे रख दिए, ठीक है, ओके। यहाँ पे देखिए इस बेलन को यहाँ पे मैंने रखा, ओके। अब इसे हम यहाँ से देख रहे हैं, ओके, आप यहाँ से देख रहे हो, ये आपका रहा, यहाँ से आप खड़े हो, ओके। आपने इसको यहाँ से देखा तो आपको प्रतीत हुआ कि यहाँ पे क्या है, एक क्या है जी, एक क्या कह सकते हो, वृत्ताकार है, ओके। यहाँ पे देख सकते हो ये क्या हो गया आपका, वृत्ताकार छाया हो गया, ठीक है। ये क्या हो गया आपका, एक वृत्ताकार छाया आपको दिखाई दे रहा है अगर आप यहाँ से देख रहे हो तो, ठीक है, ओके। लेकिन अगर आप यहाँ से देखोगे, ओके, यहाँ से, यहाँ से, और आपकी नज़र अगर इस, इस साइड पड़े तो आपको क्या दिखाई देगा, ये आपको आयताकार दिखाई देगा, ठीक है। तो इस तरह यहाँ पे फिगर बना करके आप शो कर सकते हो, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर फोर की ओर, फोर की ओर आते हैं। किसी अंधेरे कमरे में यदि आप अपने चेहरे के सामने कोई दर्पण रखें तो क्या आप दर्पण में अपना परावर्तन देखेंगे, यानी कि दर्पण में आप अपना चेहरा देख सकते हो। देखिए अंधेरा में तो प्रकाश का परावर्तन होगा नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे हम आंसर में लिखेंगे नहीं, क्योंकि बिना प्रकाश का कोई परावर्तन नहीं होता है। प्रकाश का परावर्तन के कारण ही तो हम देख पाते हैं ना किसी भी वस्तु को, ठीक है। किसी भी वस्तु को आप कैसे देखते हो, अंधेरे में रखा हुआ कोई वस्तु नहीं आपको दिखाई देगा, क्योंकि उस वस्तु पे प्रकाश पड़ेगा, आपकी आंखों पे आएगा तब तो आप देखते हो ना। तो अंधेरा में तो उस प्रकाश पे, उस वस्तु पे प्रकाश पड़ेगा ही नहीं, तो आप देखोगे कहाँ से, यानी परावर्तन की घटना नहीं होगा, जिस वजह, जिस, जिस वजह से आप दर्पण में अपनी चेहरा नहीं देख सकते हो कि आप कैसे दिख रहे हो, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर तो अब आपका समाप्त हो चुका है। NCERT बुक का सॉल्यूशन में क्वेश्चन नंबर फोर तक ही दिया हुआ था। अब हम लोग एक्स्ट्रा क्वेश्चंस देखेंगे, यानी कि अतिरिक्त एवं महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर। इसी चैप्टर से रिलेटेड हम लोग एक्स्ट्रा क्वेश्चंस देखेंगे, अतिरिक्त प्रश्नोत्तर देखेंगे, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, नॉलेज के बेसिस पे आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाला है, ठीक है। अगर आप यहाँ से देखना चाहते हो तो देख सकते हो, बट यहाँ से आप बैक भी हो सकते हो, लेकिन नॉलेज के लिए मैं आपको बोलूँगा कि आप देख लो, हो सकता है इसी से आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाए, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है जी, प्रकाश का मार्ग कैसा होता है, यानी कि प्रकाश का जो रास्ता होता है कैसा होता है। तो प्रकाश का मार्ग जो है सीधा होता है, यानी सीधी रेखा में प्रकाश गमन करती है, अर्थात यानी कि हम कह सकते हैं यह सरल रेखा में गमन करता है, यानी कि सीधी रेखा, सरल मतलब होता है सीधी रेखा, ठीक है, सीधी रेखा में गमन करता है, ठीक है। एक दीप्त वस्तु का नाम लिखिए तो मोमबत्ती, मोमबत्ती, लालटेन, ये सारे के सारे दीप्त, दीप्त वस्तु हो गया, ठीक है। उसी, इसी तरह सूर्य भी बोल सकते हो, और क्या बोलते हैं चंद्रमा भी बोल सकते हो, तारा भी बोल सकते हो, ये सारे के सारे दीप्त में आते हैं क्योंकि इसमें लाइट जो उत्पन्न होता है, ठीक है। इसी तरह टॉर्च भी लिख सकते हो। चलिए क्या होगा जब प्रकाश नहीं हो, ओके, तो देखिए प्रकाश नहीं होगा तो परावर्तन की घटना नहीं होगा, परावर्तन की घटना नहीं होगा तो हम किसी भी वस्तु को नहीं देख पाएंगे। तो यहाँ पे मैंने लिखा जब प्रकाश नहीं होगा तो हम किसी भी वस्तु को नहीं देख पाएंगे। यहाँ पे और भी लिखना चाहते हो एक्स्ट्रा लिख दो, क्योंकि परावर्तन की घटना नहीं होगी, परावर्तन, परावर्तन, ओके एक मिनट, क्योंकि परावर्तन की घटना नहीं होगी। बहुत ही बेस्ट आंसर होगा, इसलिए मैंने कहा आप लिखना चाहते हो तो लिख लो, ओके, क्योंकि परावर्तन के कारण ही आप देख पाते हो किसी वस्तु को, ठीक है। जैसे देखिए आप यहाँ पे खड़ी है, समझिएगा सिंपल सी बात है भाई, यहाँ पे आपकी आंख खड़ी है, यहाँ पे कोई वस्तु ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ये आपका कोई वस्तु है, ठीक है, ये क्या है जी, वस्तु है। अब आप इस वस्तु को देख रहे हो, यहाँ पे लाइट है, यहाँ पे क्या है, लाइट है, ऐसा नहीं कि अंधेरा है, लाइट है, ठीक है। तो आपका रोशनी, आपका जो आंख है ना, आंख का, आ, आपका आंख जो है इस वस्तु पे पड़ा, ओके, और ये क्या किया, रिफ्लेक्ट हुआ, यानी परावर्तन करके आपके जो है यहाँ पे रेटिना पे, आपकी आंख के एक भाग होता है रेटिना, रेटिना पे वापस ये आपको दे दिया, तो यहाँ पे आपको प्रतीत हो रहा है कि हाँ यहाँ ऑब्जेक्ट है, ठीक है, इसे ही परावर्तन करते हैं। यानी वस्तु पे प्रकाश पड़ा और रिफ्लेक्ट हो गया, यानी वापस आपकी आंखों पे आ गया, तो इसे ही परावर्तन करते हैं, इसी वजह से आप देख पाते हो, ठीक है। देखिए नेक्स्ट है, हमें अंधेरे कमरे में रखी कोई वस्तु दिखाई क्यों नहीं पड़ती? सिंपल सी बात है, अंधेरे में कमरे, अंधेरे का, अंधेरे कमरे में प्रकाश नहीं होता, इसलिए हम, हम उसमें रखी वस्तुओं को नहीं देख पाते हैं, क्योंकि उसमें उस स्थिति में प्रकाश का परावर्तन की घटना नहीं होती है। और भी लिखना चाहते हो लिख सकते हो, बट इतना भी लिख सकते हो, इतना भी काफ़ी है, ठीक है। किसी प्रकार, किस प्रकार की वस्तुओं की छाया बनती है? तो अपारदर्शी वस्तुओं की छाया बनती है, ठीक है। छाया किसकी बनेगी? अपारदर्शी की बनेगी। हवा का छाया बना के दिखा दो, अब बनेगा नहीं बनेगा, कागज़ का बन जाएगा, ठीक है। यानी कि पारदर्शी, अपारदर्शी का नहीं बनेगा, अपारदर्शी का बनेगा, लोहा का बन जाएगा, ठीक है, ओके। इसी तरह आप, आप कर सकते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, सूची छिद्र कैमरा का क्या उपयोग है? तो सूची छिद्र कैमरा का उपयोग किसी वस्तु का प्रतिबिंब देखने के लिए किया जाता है, ठीक है, ओके। चलिए नेक्स्ट है, हमें सूर्य या सूर्य की प्रतिबिंब सीधे क्यों नहीं देखना चाहिए? हमें सूर्य की, सूर्य या सूर्य का प्रतिबिंब जो है हमें सीधा क्यों नहीं देखना चाहिए? तो इसका क्या कारण है? तो हमें सूर्य या सूर्य के प्रतिबिंब सीधा नहीं देखना चाहिए क्योंकि सूर्य के प्रकाश के साथ आने वाली विकिरण से हमारा आंख खराब हो सकता है, ठीक है। सूर्य के प्रकाश से जो है पराबैंगनी किरणें भी आती है, ठीक है, ओके, जो कि ओजोन परत सोख लेता है, लेकिन कुछ हद तक आता है, ऐसी बात नहीं है, ठीक है, ओके। तो इस तरह ये हमारी आंखों के लिए क्या है, हानिकारक है, ठीक है। प्रकृति में बनने वाले एक सूची छिद्र कैमरा का उदाहरण दीजिए। तो पेड़ों की पत्तियों के बीच से जब प्रकाश गुजरता है तो पेड़ के नीचे सूर्य के प्रकाश के धब्बे दिखाई देते हैं, जिस छिद्र से यह प्रकाश निकलता है वह सूची छिद्र कैमरे की भांति कार्य करता है, ठीक है। नेक्स्ट, प्रकाश का परावर्तन क्या है जी? जब प्रकाश की किरण किसी चिकनी अपारदर्शी, पारदर्शी नहीं, अपारदर्शी वस्तु से टकराती है तो उस, उस वापस मुड़ जाती है, ओके। मैंने आपको अभी आपको बताया था कि मुड़ करके आप, आपकी आंखों तक वो रिफ्लेक्ट होकर वो आता है प्रकाश, ठीक है, यानी वापस मुड़ जाती है। जिस ओर वो जिस ओर से आई हुई, आई हुई होती है, इसे ही प्रकाश का परावर्तन कहते हैं, ठीक है। एक वस्तु का उदाहरण दीजिए जिससे प्रकाश का परावर्तन हो, तो वो है दर्पण। दर्पण से प्रकाश का परावर्तन होता है तभी आप दर्पण को देख पाते हो, ठीक है। सो इस प्रकार आज की इस वीडियो में हमने क्लास सिक्स का साइंस चैप्टर नंबर इलेवन प्रकाश छायाएं एवं परावर्तन, इस चैप्टर से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस मैंने सोल्व कर लिए हैं, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you.